नमस्कार साथियों, class twelfth MP board के सभी छात्रों को जय हिंद। तो आप लोगों का 23 सितंबर 2024 को रसायन विज्ञान का पेपर है। तो आ, तो हम आज आप लोगों के लिए रसायन विज्ञान का त्रैमासिक परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर लाए हैं। इसमें आपको क्वेश्चन के साथ साथ आंसर भी लिखे हुए मिलेंगे, ताकि यहाँ पर आपको पढ़ने में और क्वेश्चन को ढूँढने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दें और अपने सभी फ्रेंडों को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पर आपको जितने भी प्रश्न बताएंगे वो आपके सभी के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। वो अभी तक यहाँ पर आपके कुछ क्वेश्चन बोर्ड एग्जाम में भी आ चुके हैं, कुछ आपकी इस वाली परीक्षा में भी आ चुके हैं। तो उसी से मिलाकर मैंने क्वेश्चन पेपर बनाया है। अगर अगर आप लोगों ने इसको तैयार कर लिया तो यकीन मानो आपका Trimasik Pariksha में कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। इसकी यहाँ पर हम हंड्रेड परसेंट की गारंटी लेते हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन छूट जाए तो आप मुझे वीडियो में कमेंट कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं इस बात की हंड्रेड परसेंट की गारंटी ही लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो सबसे पहला प्रश्न है, मोलरता एवं मोललता को इकाई सहित परिभाषित कीजिए। ये क्वेश्चन केमिस्ट्री के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए हम आप लोगों के लिए क्वेश्चन लाए हैं। तो आप इसको अच्छे प्रकार से यहाँ पर पढ़ना है। मोलरता किसी विलयन की मोलरता उसके एक लीटर में घुले विलीन हुए, देखो यहाँ पर मैंने इसको कर दिया है, विलीन हुए विलयन पदार्थ के मोलों की संख्या है। इसे हम लोग यम से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर मोलरता का सूत्र क्या होता है, विलेय में ग्राम अणुओं या फिर मोलों की संख्या अपॉन में विलयन का लीटर में आयतन। ये आपको सूत्र अच्छे प्रकार से तैयार कर लेना है, ये आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर जो मोलरता का हमारा जो फार्मूला होता है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ग्राम प्रति लीटर विलयन में विलेय का द्रव्यमान अपॉन में विलेय का ग्राम आणविक द्रव्यमान। इसके बाद यहाँ पर आपको जो मोलरता का सूत्र है एक ये भी होता है, विलयन का द्रव्यमान और बटे में विलेय का आणविक द्रव्यमान मल्टीप्लाई विलयन का लीटर में आयतन। तो यहाँ पर आपको दोनों के दोनों सूत्र याद कर लेने हैं, ये आपके परीक्षा के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट फार्मूला है। इसके बाद यहाँ पर हम लोग बात करेंगे मोललता पर। तो मोललता क्या होती है, तो मोललता हमारी क्या होती है, किसी विलयन की मोललता प्रति हजार ग्राम प्रति हजार ग्राम विलायक में घुले विलेय पदार्थों की मोलों की संख्या है। इसे हम लोग यहाँ पर यम से प्रदर्शित करते हैं। तो हमारी मोलरता का सूत्र क्या होता है, प्रति एक किलोग्राम विलायक में विलेय का द्रव्यमान अपॉन में क्या हो जाएगा, विलेय का आणविक द्रव्यमान, या फिर हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, विलेय का द्रव्यमान अपॉन विलेय का आणविक द्रव्यमान मल्टीप्लाई वन थाउजेंड अपॉन विलायक का ग्राम द्रव्यमान में। तो इस प्रकार के आपको यहाँ पर दोनों ये फार्मूले तैयार कर लेने हैं। ये फार्मूले आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे यहाँ पर न्यूमेरिकल भी आते हैं, ठीक है। क्या आते हैं? न्यूमेरिकल भी कई बार पूछे गए हैं, ऊपर वाले को भी आपको यहाँ पर तैयार कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है हेनरी के नियम को उदाहरण सहित समझाइए। तो हेनरी का नियम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है हेनरी नियम को लिखते हुए कुछ इसके आपको प्रमुख अनुप्रयोग भी लिखने हैं। तो यहाँ पर आपको जितने भी क्वेश्चन आपको हम बता रहे हैं आप इसको अच्छी प्रकार से तैयार कर लेना है। तो हेनरी का नियम क्या कहता है, तो यहाँ पर देख लीजिए हेनरी का नियम क्या कहता है। हेनरी का नियम स्थिर ताप पर किसी विलायक के निश्चित आयतन में विलेय गैस का द्रव्यमान गैस के दाब के समानुपाती होता है, जिसके साथ साथ वह विलायक साम्यावस्था में है। यदि विलायक आयतन में विलेय गैस का द्रव्यमान यम है तथा साम्य दाब साम्य दाब हो तो यहाँ पर यम बराबर क्या हो जाता है, ये हमारा सूत्र है यम बराबर के पी। के पी हमारा यहाँ पर क्या है, पी हमारा है दाब है, जिसे हम लोग इंग्लिश बोलते हैं दाब बोलते हैं। के यहाँ पर हमारा स्थिरांक है, क्या है, स्थिरांक है। इसके बाद यहाँ पर जो क्वेश्चन में कहा गया था अनुप्रयोग बताइए, तो यहाँ पर मैंने इसका एक अनुप्रयोग अनुप्रयोग भी लिख दिया है, आप इसको यहाँ पर देख लेंगे। तो यहाँ पर कह रहा है कि अनुप्रयोग क्या है, गहरे समुद्र में गोताखोरी के लिए गहरे समुद्र गोताखोरी करते समय श्वसन के लिए संपीड़ित वायु का उपयोग किया जाता है। जब जो गोताखोर काफ़ी नीचे चले जाते हैं तो वो श्वसन के लिए संपीड़ित गैस का प्रयोग करते हैं। संपीड़ित वायु में O2 के अतिरिक्त N2 भी होती है, जो सामान्य दाब पर रक्त में ज़्यादा विलयशील नहीं है, किंतु उच्च दाब पर N2 की रक्त विलेयता बढ़ जाती है एवं N2 रक्त में घुल जाती है। रक्त में नाइट्रोजन की उच्च सांद्रता के हानिकारक प्रभावों को बैंड को रोकने को यहाँ पर रोकती है। गोताखोरों गोताखोरों द्वारा प्रयुक्त प्रयुक्त टैंक में हीलियम तनु किए गए वायु में इतना प्रतिशत ही सब कुछ होता है उसके टैंक के अंदर। तो ये क्वेश्चन कई बार आपकी परीक्षा में पूछा गया है। जो गोताखोर होते हैं वो अपने टैंक में किस किस गैस का मिश्रण ले जाते हैं, तो हीलियम का ले जाते हैं, नाइट्रोजन का ले जाते हैं, ऑक्सीजन का ले जाते हैं। ये यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि 120 ग्राम एनओएच को 2 लीटर विलयन में विलय किया गया हो तो विलयन की मोलरता आपको यहाँ पर ज्ञात करनी, क्या ज्ञात करनी है आप लोगों को, मोलरता ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर कह रहा है एनओएच का आपको द्रव्यमान दिया गया 120 ग्राम दिया गया है और एनओएच का अणुभार क्या होता है यहाँ पर 400 होता है। अब आप लोग एनओएच का अणुभार नहीं निकाल पा रहे तो आपको मैं बता दे रहा हूँ। जैसे यहाँ पर एनओएच का आपको अणुभार निकालना है तो एन ए ओ एच, तो एन ए का यहाँ पर क्या हो जाएगा, एन एच का यहाँ पर अणुभार आपको निकालना है, तो एन ए का कितना हो जाएगा, भार कितना होता है इसका द्रव, ये तो ग्यारह पे आता है तो ग्यारह दूनी बाईस, ऐसे करके यहाँ पर इसको निकाल लेना। तो ये आपका यहाँ पर 400 ग्राम आ जाएगा। और यहाँ पर आपको विलयन का यहाँ पर आयतन भी दिया गया, क्या दिया गया है, विलयन का आयतन दिया गया, दो लीटर दिया गया है, वो हमने लिख लिया। वहाँ पर आपसे पूछी गई थी विलयन की मोलरता, क्या पूछी गई थी, विलयन की मोलरता। तो विलयन की मोलरता का फार्मूला क्या होता है, एन ओ का द्रव्यमान लिखना है, अपॉन में एन ओ का अणुभार लिखना है, क्या लिखना है, एन ओ एच का अणुभार। तो देखो एन ओ एच का अणुभार वहाँ पर लिखा था चार सौ, जो कि गलत है। तो एन ओ एच का अणुभार कैसे निकालना है, जो हमारा सोडियम है, सोडियम हमारा जि-, जितने नंबर पे आता है, कितने नंबर हमारा सोडियम आता है, तो यहाँ पर आप लोगों को एन ओ एच का अणु मतलब कि अणुभार निकालना है। तो कई बच्चे अणुभार नहीं निकाल पाएंगे, तो यहाँ पर आपको हम बता दे रहे हैं अणुभार आपको एन एच का ऐसे निकालना होगा, एन एच लिखना होगा। एन ए का जो हमारा अणुभार होता है वो होता है बाईस दशमलव नौ नौ होता है, और प्लस करना है फिर आपका ओ एच का जो अणुभार होता है वो सोलह होता है, और आपका जो एच का अणुभार होता है वो वन पॉइंट जीरो वन होता है। जब आप इसको ऐड करेंगे तो आपका पूरा यहाँ पर चालीस ही आएगा, इसीलिए यहाँ पर चालीस लिखा, ऊपर यहाँ पर चार सौ लिखा था, तो आपको इसको इग्नोर कर देना है, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे आपको अपॉन में एक सौ बीस बटे नीचे आपको काटना होगा जीरो, इससे ये कट जाएगा, जीरो जीरो कट जाएगा, ये तीन से काट देना है तो तीन बटे दो की भिन्न क्या होती है सर, वो हमारी होती है वन पॉइंट फाइव मोलर, ठीक है, वन पॉइंट फाइव। तो ये आपका यहाँ पर ये आंसर हो जाएगा। इसको न्यूमेरिकल को आपको अच्छे प्रकार से तैयार कर लेना है, ये आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग हल्के में मत लीजिएगा, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए यहाँ पर मैं ले आऊँ, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, तो क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर कह रहा है मोल प्रभाज किसे कहते हैं। तो मोल प्रभाज किसे कहते हैं, किसी विलयन में किसी घटक के मोलों की संख्या तथा विलयन में उपस्थित कुल मोलों की संख्या के अनुपात को उस घटक का मोल अंश या मोल भिन्न या मोल प्रभाज कहते हैं। हम लोग इसे यक्स से प्रदर्शित करते हैं। माना किसी मिश्रण में एक पदार्थ के मोल ए हैं तथा मिश्रण में कुल मोल टी हैं, तो परिभाषित के अनुसार, तो परिभाषा के अनुसार मोल अंश को यहाँ पर निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया जाएगा। यक्स बराबर ए, पदार्थ में कुल कितने हैं मोल ए हैं, मिश्रण में कुल कितने मोल हैं टी हैं, उसको यहाँ पर हम लोग इस प्रकार से प्रदर्शित करेंगे। इसके बाद आपको इसको पढ़ लेना, ये आपको यहाँ पर सूत्र लिखे हैं, ये आपके लिए सूत्र लिखे हैं। तो कभी-कभी यहाँ पर आपको एग्जाम में ये भी पूछा जाता है, तो यहाँ पर इसके आपके सूत्र याद कर लेने हैं। मोल अंश का सूत्र ये होता है, विलेय के मोल अपॉन विलयन का कुल मोल। इसके बाद विलायक का जो मोल अंश होता है, जो पूछा जाता है वो हमेशा ऊपर रहेगा, ठीक है, वहाँ की जो ये नीचे, ये हमेशा नीचे रहेंगे, ये आपको ध्यान रखना है।
और यहाँ पर आपके सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है नीचे वाला ये पॉइंट। यहाँ पर याद रखें कि विलयन के कुल मोल का जो मान है विलेय तथा विलायक के कुल मोलों के योग के बराबर होता है। ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। विलेय के मोल अंश प्लस विलायक के मोल अंश का हमेशा योगफल कितना होता है, एक। ये आपको क्वेश्चन याद रखना है। ये आपके लिए परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इस क्वेश्चन को आप सभी लोग अच्छे प्रकार से रेडी कर लीजिए ताकि यहाँ पर आपको इसमें कोई भी डाउट ना होने पाए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है आपको, इसके बाद देखो मैंने बता ही दिया है। इसके बाद आपसे कह रहा है ओम का नियम बताइए, तो ओम का नियम भी आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ओम का नियम किसे कहते हैं? यदि किसी चालक की भौतिक अवस्था जैसे लंबाई, ताप आदि में परिवर्तन ना हो तो उस प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा उसके सिरों पर लगाए गए विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होता है। यहाँ पर देखो, यदि चालक के सिरों पर लगाया गया विभवांतर V तथा उसमें बहने वाली धारा हमारी आई हो तो वो हमारा जो देखो लंबाई और ताप को हम कांस्टेंट कर देते हैं, उसमें कोई परिवर्तन ना हो तो वहाँ पर जो हमारी तार में धारा बहेगी वो वो जो हमारी धारा होगी, जो हमारी धारा वो वो सीधे सीधे वोल्ट के अनुक्रमानुपाती हो जाती है। जब हम उसको अनुपात चिन्ह हटाएंगे तो वहाँ पर हमारा एक आर कांस्टेंट आ जाता है, जिसको हम लोग प्रतिरोध के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर सेम देखो वही लिखा भी मैंने है, जहाँ आर एक आर जहाँ आर एक नियतांक है जिसे उस चालक का प्रतिरोध कहते हैं। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। आप बस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लेते जाइए और यहाँ पर आप क्वेश्चनों को भी तैयार करते जाना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है डीएनए व आरएनए में अंतर लिखिए। ये क्वेश्चन तो आपके लिए यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इसको अच्छे प्रकार से तैयार कर लेना ताकि यहाँ पर आपका एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं जाएगा। मुझे इसकी हंड्रेड परसेंट की गारंटी है। आप डीएनए और आरएनए को तो हंड्रेड परसेंट तैयार ही करके जाएंगे। तो यहाँ पर डीएनए और आरएनए में मैंने अंतर लिख दिया, आप इसको अच्छे प्रकार से तैयार करिए। डीएनए एक डीएनए का full form deoxy ribonucleic acid होता है और आरएनए का जो फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड होता है। डीएनए में डीऑक्सी राइबो शर्करा पाई जाती है, इसमें राइबो शर्करा पाई जाती है। डीएनए कोशिका के केंद्रक में तथा कुछ अन्य सेल ऑर्गेनल्स में पौधों की माइटोकॉन्ड्रिया में पाया जाता है। आरएनए जो है वो कोशिका के कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। यह कोशिका के नाभिक में बहुत ही कम पाया जाता है। तो आप इसको अच्छे प्रकार से तैयार कर लेना है, ये आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है हमारे तीन अंकीय के महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप इनको भी अच्छे प्रकार से तैयार करना है। तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है आदर्श व अनादर्श विलयन में आपको अंतर बताना है। क्या बताना है? अंतर बताना है। यहाँ पर उत्तर कह रहा है निश्चित संगठन वाला ऐसा द्रव मिश्रण जो एक निश्चित ताप पर उबलता है और बिना संगठन बदले उसी ताप पर आश्रित होता है, स्थिर क्वादिकी विलयन कहलाता है। तो आप इसको भी आपको यहाँ पर तैयार करना है।
उदाहरण के लिए यहाँ पर एथिल अल्कोहल में जल का अनुपात स्थिर क्वाथंकी मिश्रण बनाते हैं। ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप सभी लोग इसको अच्छे प्रकार से तैयार कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन आपको यहाँ पर बताना है कि यहाँ पर आपको डिफरेंस पूछा गया था, तो यहाँ पर मैं इसका डिफरेंस भी लिख दिया है, आप इसको अच्छे प्रकार से तैयार कर लीजिए। आदर्श विलयन और अनादर्श विलयन, जो विलयन जो विलयन राउल्ट के नियम को पूर्ण का पालन करता है उसे हम लोग आदर्श नियम आदर्श विलयन कहते हैं। जो विलयन राउल्ट के नियम का पूर्ण पालन नहीं करते हैं उनको हम अनादर्श विलयन कहते हैं। तो वो काफ़ी मैंने आसान भाषा में लिखा है ताकि यहाँ पर आपको समझ में आ सके। ये वास्तविक विलयन नहीं होते हैं, ये विलयन वास्तविक होते हैं। ये पॉजिटिव तथा निगेटिव दोनों को इंडिकेट करते हैं, ये पॉजिटिव इंडिकेट दोनों ही दर्शाते हैं, ठीक है। ये नहीं दर्शाते हैं, ये दर्शाते हैं। इसके बाद आप एक एक एग्जाम्पल लिख देंगे, बस आपका फिनिश, यहाँ पर आपको पूरे पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर टू, निम्न को समझाइए। आपको क्या करना है, निम्न को आपको समझाना है। क्या समझाना है, निम्न को आपको समझाना है। यहाँ पर कह रहा है आपको लोगों को फार्मलता को समझाना है, नॉर्मलता को बताना है, पार्ट्स पर मिलियन को आपको समझाना है। तो यहाँ पर आप लोगों को निम्न पर टिप्पणी करनी है। यहाँ पर आपको जितने फार्मलता, नॉर्मलता और पीपीटी पर आपको यहाँ पर टिप्पणी करनी है। तो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर कह रहा है फार्मलता, तो यहाँ पर देखो मैंने फार्मलता को यहाँ पर अच्छे प्रकार से टिप्पणी कर दी है। तो यहाँ पर फार्मलता क्या होती है, किसी विलयन के एक लीटर में घुले हुए विलेय के ग्राम ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या को विलयन की फार्मलता कहते हैं। इसे हम लोग यफ से प्रदर्शित करते हैं। किससे प्रदर्शित करते हैं, यफ से प्रदर्शित करते हैं। इसके बाद यहाँ जहाँ पर जो यफ जो हमारा फार्मूला होता है, विलेय की ग्राम विलेय की ग्राम ग्राम सूत्र द्रव्यमानों की संख्या अपॉन में होता है विलेय का लीटर में आयतन। यहाँ पर मैंने इसका फार्मूला लिखा है। इसका मतलब है यहाँ पर वेट ऑफ विलयन का, इसके बाद जी पी एफ, इसके बाद इंटू में हंड्रेड अपॉन में वॉल्यूम, ठीक है। आप इस स्पेशल इसको आप याद रखिए, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, जिस जिससे यहाँ पर कई बार आपसे न्यूमेरिकल भी पूछे गए, तो आप इनको अच्छे प्रकार से याद कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। इसके बाद यहाँ पर नॉर्मल नॉर्मलता आती है, तो नॉर्मलता क्या होती है इसको भी देख लीजिए। तो नॉर्मलता यहाँ पर सबसे पहले इसको हम लोग यहाँ पर वो देखते हैं डेफिनेशन। किसी विलयन की जो नॉर्मलता है उसके एक लीटर विलयन में उपस्थित विलेय विलेय के ग्राम तुल्यांक की संख्या है। इसे हम लोग एन से प्रदर्शित करते हैं। ये यदि किसी विलयन के एक लीटर में विलेय पदार्थों का एक तुल्यांक एक ग्राम तुल्यांक विलेय हो तो उसे हम लोग विलयन की नॉर्मलता कहते हैं। उसी प्रकार यदि किसी विलयन का विलयन के एक लीटर में 0.5 ग्राम तुल्यांक विलेय पदार्थ विलेय हो तो उसकी नॉर्मलता 0.5 एन होती है। ये क्वेश्चन आपके एमसीक्यू में पूछा जा चुका है, इसलिए यहाँ पर मैंने इस क्वेश्चन को लिख दिया। आप इस क्वेश्चन को अच्छे प्रकार से तैयार कर लेना है। नॉर्मलता का जो हमारा सूत्र होता है, ग्राम प्रति लीटर विलयन में विलेय का द्रव्यमान अपॉन में होता है विलेय का द्रव्यमान तुल्यांक भार। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है यदि जो वी डब्ल्यू बी है यानी कि ग्राम विलेय, ग्राम विलेय जिसका तुल्यांकी जो भार है ई बी होता है, तो यहाँ पर वॉल्यूम मिलीलीटर है विलयन में उपस्थित हो तो विलेय की नॉर्मलता क्या होगी, ठीक है। तो उसके लिए हमारा एक नया सूत्र बन जाता है, इसके आपको यहाँ पर याद कर लेना है, जैसे आप लोग जानते भी होंगे, तो इसको आप अच्छे प्रकार से इसको तैयार कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर है पार्ट्स पर मिलियन पीपीएम देख लीजिए क्या होता है। तो पीपीएम क्या होता है, तो पीपीएम को भी आप लोग तैयार कर लीजिए। तो पीपीएम यहाँ पर क्या कहता है, पार्ट्स प्रति मिलियन। यह, यह इकाई तब उपयोग की जाती है जब विलयन में, विलयन में द्रव्य का सांद्रण बहुत ही कम हो, अंश या भाग आयतन अथवा द्रव्यमान के रूप में हो सकते हैं। उदाहरण के लिए एक केजी में समुद्री जल में विलेय ऑक्सीजन का जो द्रव्यमान है zero point sorry five point eight दस की पावर माइनस तीन ग्राम, बोलते इतना कम होता है। जब किसी, जब किसी विलयन में किसी अन्य पदार्थ का जो विलय बहुत ही कम मात्रा में होता है तो उसको हम लोग वहाँ पर पीपीएम्स के द्वारा नापते हैं। तो आप समझ गए होंगे समुद्री जल का जो पीपीएम होता है जीरो पॉइंट फाइव होता है। ये क्वेश्चन आपके एमसीक्यू में पूछा जा चुका है, जिसको आप अच्छे प्रकार से तैयार कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आप पीपीएम का फार्मूला देख लीजिए। पीपीएम कैसे वैल्यू निकाली जाती है, घटक जिस घटक का आपसे पूछा जाए वो आपको ऊपर लिखना है और विलयन का द्रव्यमान नीचे लिखना होता है। इनटू में टेन की पावर सिक्स कर देती है, कर देना, तो वहाँ से आपका यहाँ पर पीपीएम आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है आप लोगों को एस एन वन और एस एन टू अभिक्रियाओं की क्रियाविधि समझाइए और उनमें अंतर स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर आप लोगों को अंतर स्पष्ट करना है, तो आप यहाँ पर इसको स्क्रीनशॉट ले लेंगे ना, वीडियो लंबी हो जाएगी। आप लोग यहाँ पर इसका इतने का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, यहाँ तक का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर मैंने एस एन टू और एस एन वन अपक्रिया में अंतर लिख दिया है। यहाँ पर आप अंतर दे-, देखते जाइए। इसका जो वेग है क्रिया कारक की सांद्रता पर निर्भर करता है और इसका जो क्रिया वेग कारक सांद्रता पर निर्भर दोनों पर ही करता है। यह क्रिया दो पदों में संपन्न होती है, यह क्रिया एक पद में ही संपन्न होती है। यहाँ पर मैंने इसके सारे अंतर लिख दिए, आप सिर्फ और सिर्फ इसका स्क्रीनशॉट लेते जाइए, आपका ये पूरा हो जाएगा, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए, सिर्फ आपको यहाँ पर पूरा हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है लेंथेनाइट संकुचन का यहाँ पर आपको लिखना है कारण, क्या लिखना है, क्या कारण होता है। तो यहाँ पर आपको लेंथेनाइट संकुचन के क्या कारण हैं यहाँ पर आपको लिखना है। तो लेंथेनाइट संकुचन क्या होता है, लेंथेनाइट लेंथेनाइडों के जो परमाणु क्रमांक बढ़ने के साथ साथ उनके परमाणुओं और आयनों के आकार में भी कमी होती है, जिसे हम लोग लेंथेनाइड संकुचन कहते हैं। इसका यहाँ पर मैंने रीजन लिख दिया है, आप इस रीजन को पढ़ सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें। ये आपके लिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सभी लोग इसको क्वेश्चन को अच्छे प्रकार से तैयार कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर कह रहा है लेंथेनाइड संकुचन का प्रभाव, तो लेंथेनाइड संकुचन का प्रभाव आपको इसकी यहाँ पर स्क्रीनशॉट ले लेना है। इसको यहाँ पर अच्छे प्रकार से आप सभी लोग तैयार करना है। इसके बाद यहाँ पर लेंथेनाइट और एक्टिनाइट आपको यहाँ पर वो होती हैं पीरियोडिक टेबल में, उसको यहाँ पर आपको यहाँ अंतर कई बार परीक्षा में पूछा गया है, इसलिए यहाँ पर मैंने आप क्वेश्चन को लिख दिया। आपको यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इसको तैयार करना है। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए और भी आपके इसलिए त्रैमासिक परीक्षा के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ से आप क्वेश्चन देख लीजिए, लेंथेनाइट और एक्टिनाइट जो सीरीज़ होती है हमारी, उसमें आप अंतर देख लीजिए। यह काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है, आप इसको अच्छे प्रकार से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे। ये सभी क्वेश्चन आपकी परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसलिए यहाँ पर मैंने इन क्वेश्चनों को लिख दिया है ताकि हमारे छात्रों को किसी भी प्रकार की दिक्कत का सामना ना करना पड़े। इसके बाद यहाँ पर चार अंकीय प्रश्न आएंगे। तो चार अंकीय प्रश्न यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित आपको अभिक्रियाओं को समझाना है। कौन सी अभिक्रिया, जैसे कि यहाँ पर कह रहा है निम्न अभिक्रियाओं को समझाइए, जैसे कि सैंडमेयर अपक्रिया किसे कहते हैं, हुन्सडीकर अपक्रिया किसे कहते हैं, वुड्स फिटिंग अपक्रिया किसे कहते हैं, फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया किसे कहते हैं। ये कि सारी सारी हमारी नेमिंग रिएक्शन है। यहाँ पर मैंने नेमिंग रिएक्शन का भी ख्याल रखा है ताकि हमारे बच्चों को नेमिंग रिएक्शन बोर्ड एग्जाम में बहुत पूछी जाती है, तो आप लोगों को नेमिंग रिएक्शन पर अभी से फोकस कर लेना है, ठीक है। अभी से फोकस करना स्टार्ट कर दो, वरना आप फिर बाद में बहुत ज़्यादा पछताओगे, वरना बाद में आपको याद भी नहीं होती है जल्दी में, ठीक है। तो आप सभी लोगों को नेमिंग रिएक्शन पर ज़्यादा फोकस करना है, ये आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं, ठीक है। अब इसको यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेते जाएंगे, हम आपको यहाँ पर बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने इसकी रिएक्शन भी लिखी है, आप इसको इस रिएक्शन का भी स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। रिएक्शन का भी स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। इसके बाद हुन्सडीकर अपक्रिया आती है, यहाँ पर मैंने इसकी हुन्सडीकर अपक्रिया का भी लिख दिया है। इसके बाद वुड्स फिटिंग अपक्रिया भी मैंने लिख दिया है। इसके बाद यहाँ पर फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया, यहाँ पर जो अपक्रिया है वुड्स की ये अभिक्रिया बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, इसको आप अच्छे प्रकार से यहाँ पर तैयार कर लेना है, ठीक है। इसके बाद फ्रीडल क्राफ्ट अपक्रिया, यहाँ पर उसका भी मैंने रासायनिक समीकरण लिख दिया है, आप इसको अच्छे प्रकार से यहाँ पर तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो ये था हमारा आज का क्लास ट्वेल्थ का केमिस्ट्री के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। जय हिंद साथियों, फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक कि आप सभी लोगों को जय हिंद।